तो तमिल एक्टर मनसूर अली खान को मदरास हाई कोट में डांट लगाई है क्यों? क्योंकि उन्होंने ट्रिशा और चुरंजीवी और खुश्बु सुन्दा के खिलाफ डिफरमेशन का केस किया था अब सवाल ये उड़ता है कि जिसने केस किया उसको इडांट क्यों पड़ी? तो मामला क्या है आपको बताते हैं अनसूर अली खान ने एक इंटर्व्यू में अपनी लियो को स्टार त्रिशा कृष्णन के लिए गलत शब इस्तिमाल किये उन्होंने कहा कि जब मुझे पता चला कि मैं त्रिशा के साथ काम कर रहा हूँ तो मुझे लगा कि इसके साथ एक बेडरूम सीन तो होगा मुझे लगा कि मैं त्रिशा को उठाऊँगा और उसे बेडरूम में लेकर जाऊँगा ऐसा मैं अपनी बागी फिल्मों के सीन के दौरान कर चुका हूँ कई actresses के साथ कर चुका हूँ मैंने बहुत सारे rape scenes shoot किये हैं तो मेरे लिए ये कुछ नया नहीं था हलाकि इन लोगों ने मुझे कश्मीर में shooting के दौरान तृशा को देखने को भी नहीं दिया इसके बाद ये actor ट्रोल हो गया South Indian Artist Association ने 19th October को Krishnan के खिलाफ टिपड़ी के लिए अभिनेता मंसूर अली खान की करियन दा की और उन्हें publicly माफी मागने के लिए कहा इसके अरावा राश्ट्रिय महिला आयोग की शकायत के बाद Thailand Light All Women Police ने खान के खिलाफ एफायार दर्श की त्रिशा भी सामने आई उन्होंने विरोध किया सोशल मीडिया पर पोस्ट किया खान ने कहा कि वो माफी नहीं मागेंगे हलाकि ट्रोलिंग के बाद उन्होंने सोशल मीडिया के जरिये से माफी माग ली उन्होंने लिखा कि फिल्म इंडस्ट्री में मेरी कलीग त्रिशा मुझे माफ कर दो उमीद करता हूँ कि भगवान मुझे कभी ये मौका दे कि मैं तुम्हारी शादी में तुम्हें आशिरवाद दे पाऊ फायार दर्ज उन्हें के बाद पूछताच के लिए पुलिस के सामने जब वो पेश हुए तब भी उन्होंने कहा कि जब उन्हें पता चला कि तृषा उनकी टिपड़ी से दुखी है तो उन्होंने पुलिस अधिकारी के सामने खेद्व्यक्त किया जब आक्टियों ने मुश्बू के खिलाफ मानहानी का केस दर्श किया और तीनों से एक एक करोड रुपे की मांग की जिसके बाद मद्रास हाई कोट ने उन्हें काइदे से डांड़ा जस्टिस एन सतीश कुमार ने कहा कि तृषा के बजाए मनसूर क्यों आये मानहानी का मुकदमा दर्श करान जरा मनसूर को समझाइए मनसूर ने यह दावा किया था कि उन्होंने किसी को कुछ नहीं कहा है ऐसे उनकी कोई इंटेंशन नहीं थी ना उन्होंने तृषा का नाम लिया है बस वो अपने नेगेटिव पहलियों पर कमेंट कर रहे थे अब आपको क्या लगता है मनसूर अली खान कितने सही थे कितने गलत है हमें कॉमेंट में जरूर बताईएगा